हेलो स्टुडेंट्स आज का वीडियो है पोलेरोग्राफिक के बारे में एक बहुती इंपॉर्टेंट टॉपिक एनलेटकल केमिस्ट्री का पोलेरोग्राफिक और कंसेप्ट बहुती ऊिजी है अगर हमको इसकी कॉंसप्ट पूरी तरह से समझ के आती है तो इस पर गौ bouशियोल कर सकते हैं तो पोलेरोग्राफिक टेक्निक जो थी वह फिर्ष ली एक साइंटिस्ट जे हेरोवस की उन्होंने 1922 में दी और इसके लिए इन्हें बार में नोबल प्राइस भी मिला था पोलेरोग्राफि एक अलेक्ट्रो एनलेटकल टेक्निक है अब यहां पर इलेक्ट्रो एनलेटकल का क्या मतलब है अलेटकल और उसका माँट्स बैसर लेसर को क्या आपश्चि सेलेटकल जब हम एनलेटकल की बीच में कर रहे हैं तम इस तरीकेजिश को एक बैसिक प्रिंसिपल पर आते हैं बात कर रहा है कि इलेक्ट्रो से दो लाक्ट्रोड है तो यहां पार दो एक सद्रों एक इंडिकेटर और में और इसका पोटेंशियल वराई कर रहा है थ्रो आउट पूरे एक्सपरिमेंट के दोरान हम इसके पोटेंशियल को वराई करते हैं तो इस तरीके के लेक्टोड को यहां पर जो नोन स्टेशनरी अगर हम कोई वायर लेते हैं इसे प्लैक्टिनम वगएर है उसे हम स्टेशनल एलेक्टोड कहते हैं पर यहां पर एलेक्टोड क्या है और ये जो एक पर सब्सक्राइब करती है यहां पर अप्लाइब करते हैं तो एक हलक्य ही भी ज्यातिक हों Mega प्र यह सकता है अब onış हैं तुसरा अभन है यहां पर रेफ्रेंस लेक्डूब इसका पॉटेंशिएल स्वोय घृड़ेंट ऩ॑ं फैर् सक्दर एक्सपेरिमेंट स्थिर रहता है ठकांस्ट में ग्यार कर टांश है मंवर्करी फूर friendly आ है और यह एनोड की तरह वर्द कर रहे हैं तो होता क्या है इस पूरे पूरे पुलेरोग्राफिक एक्सपेरिमेंट में यह किसके द्वारा एनलेसिस की जाती है यहां पर जो मरकरी ड्रॉप है जो कि कैथोड का काम कर रही है वो किसके कॉंटेक्ट में है एक कर रहे हैं और इसके संगसंzk करॉंट जो हो हर्य है वह भी वेयराइई हू रही है तो हम इस पोटेंशियल को और इस के बीच में घ्राफ किछते हैं applied potential और varying current की बीच में graph कीजेगे इस graph को हम क्या कहते हैं? polarogram और इस polarogram से हम analytical solution की concentration भी प्राप्ट कर सकते हैं और इसका identification भी कर सकते हैं तो अब इस polarography का whole instrumentation देखते हैं इसको अच्छी तरीके से understand करने के लिए यह पूरा instrument कुछ इस तरीके से है यहाँ पर हमने इसका एक general view बनाया है आप अगर इसका better view देखना चाहते हैं तो इसे books में देख सकते हैं तो यहाँ पर सबसे पहली बाद जो हमने कहाता है यहाँ पर cathode क्या है? dropping mercury electrode या एक micro electrode जिसे dropping mercury electrode कह रहे हैं वो है यह क्या है? यह mercury का यहाँ पर एक reserve wire है जो की एक glass की capillary से connected है इस reserve wire में mercury बरी हुई है जो की इस capillary की through यहाँ पर flow करती है और यहाँ से solution में drop के रूप में किलती है यहाँ से जो mercury का flow हो रहा है capillary में वो कुछ mm per second की speed से हो रहा है और यहाँ पर जो यह drop है यह यहाँ पर एक drop लटकी हुई है यह जो mercury की drop है यह cathode की तरह काम कर रही है इसलिए हम इस electrode को क्या कहते हैं? Dropping Mercury electrode क्योंकि यहाँ पर जो dropping mercury है mercury की boom जो की एक capillary से गिर रही है hanging है इस पर लटकी हुई है यह एक cathode के रूप में कार कर रही है और इस एक drop का lifetime कुछ 3-5 second का lifetime होता है एक drop का 3-5 second के बाद यह drop solution में किर जाती है और यहाँ पर एक नई drop generate हो जाती है जो की cathode की तरह काम करने लगती है इसलिए यह एक renewable electrode है क्योंकि हर कुछ second बार एक नया electrode यहाँ पर generate हो जाता है तो यह इसका एक advantage है और भी बहुत सारे DME के advantages है जिसको हम बाद में study करेंगे पहले हम इसका instrument समझ लेते है तो दूसरी बात आती है anode anode यहाँ पर क्या है anode जो है मरकरी का एक pool है जो की इस के bottom में इस cell के bottom में एक मरकरी का pool है जो की anode के रूप में कारे कर रहे है इससे एक wire जुड़ा हुआ है और यह anode के रूप में कारे कर रहा है यह एक positive electrode है और यह एक negative electrode है चुकि यह reference electrode है इसलिए इसका voltage throughout the experiment constant रहता है और यह एक non-polarized electrode है अब जब बात करते हैं सॉलिशन की यहाँ पर जो हम analytical solution ले रहे हैं जिसको हमें analyze करना है means electro active species हम इसे electro active species क्यों कह रहे हैं क्योंकि यह experimental conditions के अंदर reduce होगी या अगर हमारा DME electrode anode के रूप में वार्ट करता तो फिर यह oxidize होती है यहाँ पर क्या हो रहा है यह reduce हो रही है तो यह electro active species है यहाँ इसे depolarizer भी कहते है तो जो electro active species है यहाँ पर इस solution में present है और इसके साथ साथ यहाँ पर supporting electrolyte भी present है supporting electrolyte क्या है यह कुछ भी हो सकता है जैसे sodium chloride, potassium chloride पस इसके लिए जो main condition है वो क्या है इसको experimental condition के अंदर मतला जो potential condition है experiment की उसके अंदर इसे reduce या oxidize नहीं होना चाहिए यह reduce नहीं होगा असलिए हम इसे electro inactive species कहेंगे तो इस supporting electrolyte में यह electro active species एक solution के रूपे यहाँ पर present है और इस supporting electrolyte की जो concentration है यहाँ पर इसकी जो concentration है वो electro active species की तुलना में बहुत जादा है हम कह सकते है 100 times greater than the electro active species अब जो यह whole experiment है यह एक potentiometer से connected है एक battery से connected है और एक galvanometer से connected है galvanometer के द्वारा यहाँ पर current measure की जाएगी potentiometer से voltage measure किया जाएगा यहाँ पर एक आप देख सकते हैं एक H2 के लिए यहाँ पर hole भी दिया गया है जिससे यहाँ पर H2 जो है supply की जाएगी यह H2 यहाँ पर जो oxygen बन रही है इसको remove करने का काम करती है तो यह hole पूरा इसका instrumentation है अब जैसा कि हमने कहा था कि polarography में हम एक plot खीसते हैं एक graph खीसते हैं applied potential और इसके साथ साथ जो current में change आ रहा है उसके बीच में इस curve को हम polarogram कहते हैं तो यह curve जो हमें मिलता है यह एक sigmoate curve होता है और इस curve के अलग-अलग section से यहाँ पर हम एक general description देख रहे हैं उसके बाद हम हर एक point के बारे में detail में study करेंगे तो यहाँ पर जो पहले एक छोटा amount है current का एक initial potential पर यहाँ पर एक small amount of current flow हो रही है जिसे हम कहते हैं residual current फिर हम potential जैसे जैसे बढ़ाते हैं तो यहाँ पर current के amount में बहुत तेजी से बरती होती है यह जो steep growth है current में इसे हम क्या कहते हैं diffusion current और यह diffusion current है यह actually में उस electroactive species के cathode पर diffusion के कारण होती है इसके बारे में हम बाद में study करते हैं पहले आँगे बढ़ते हैं फिर जैसे जैसे potential बढ़ता है current में तेजी से बरती होती है और फिर इस point पर आकर current बढ़ती नहीं है हम potential apply करते हैं और current के amount में कोई बरती नहीं होती है यहाँ पर आकर current limiting होजाती है इसलिए हम इसे क्या कहते हैं limiting current और इस limiting current से हम इस analyte solution की concentration ग्याद कर सकते हैं concentration का पता लगा सकते हैं और यह जो part है इस point पर स्वाणके कहीता है इस किया कहते है decomposition potential जबकि इस advertisement इस के wil werde इस पॉइंट पर जो potential होता है उसे हम half way potential कहते हैं इस half way potential यह किसी भी element का किसी भी species की characteristic property होती है हर उसका हर electro active species की characteristic property है और इसके द्वारा हम उस species को identify कर सकते हैं इसलिए इसका उपयोग qualitative identification में किया जाता है तो पोलेरोग्राम में चार तरह की current flow करती है एक residual current दूसरी migration current तीसरी diffusion current और चौती limiting current अब हम एक एक के बारे में detail में study करेंगे तो पहले टाइप की current है वो क्या है residual current है residual current क्या है एक छोटा amount current का है एक small current जो की cell में move कर रही सेल में flow कर रही है इन्दा absence of depolarizer जब एक्ट्र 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 एक्टिविस्टीज इस प्रिजेंट नहीं है तब जो current एक सेल के अंदर flow कर रही है उसे जैसा कि हमें पता था कि analytical solution में जो एक्ट्र एक्ट्र एक्टिविस्टीज प्रिजेंट है उसका क्या टैंट्स होता है उसकी आदत होती है कि वो करेगी कैथोर्ड की तरह मूब करेगी और वहां पर जाकर रिडियूस होगी लेकिन यहां पर कुछ इंप्रिटीज की आयन्स प्रिजेंट हो सकते हैं जो कि से मां यह कर्यां प्यूद्ध करते हैं दूसरी तरह该 की करेंट है नॉन फ्यूर sno ao कोकि कारण होती है यह electrical double layer क्या है हमने जैसा कि पहले कहा जो हमारी यह mercury की drop है यह cathode की तरेक्ट कर रहे हैं मतलब यह negatively charged है और जहां पर जो ions है electrolyte के positively charged ions है यह क्या करेंगे potential के अंदर यह यहां पर move करेंगे और इसके चारों और एक double layer बनाएंगे यह negatively जाज है तो इसके चारों और एक positively layer बनाएंगे इसे हम क्या कहेंगे electrical double layer या helmholtz double layer केते हैं तो इस double layer के बनने के कारण एक current का flow हो रहा है उसे हम कहते है non-faradic क्या capacitive current अब दूसरे करेंगी current है वो क्या है migration current यह migration current किसके कारण होती है यह migration current ions के migration के कारण है दो electrodes के बीच में जैसे जैसे हम potential बढ़ाते हैं potential बढ़ाने के साथ में ions का movement बढ़ जाता है ions के migration होने लगता है electrodes की बीच में इस migration के कारण जो current flow होती है उसे हम कहते है migration current अब यहाँ पर ions तो तरह के एक तो supporting electrolyte के और दूसरे electro active species के दोनों ही flow करेंगे दोनों ही migrate करेंगे तो जो current मिल लई है मैं वो की तोनों के कारण मिल लए लेकिन हमें current चाहिए सिर्फ सपोर्टिंग लेक्रॉलाइट के कारण हमें इस electro active species के कारण migration current नहीं चाहिए क्योंकि फिर यह interfere करेगी diffusion current के साथ हमें इस electro active species से सिर्फ diffusion current ही चाहिए तो इसके लिए हम क्या करते हैं supporting electrolyte को बहुत ज्यादा जिसके कारण जो पूरी करेंट है वो उसका most of the part इस supporting electrolyte के कारण होगा और जो electroactive species के कारण जो part है वो negligible हो सकता है तो इसके कारण जो हमें मिलेगी करेंट वो सिर्फ diffusion के दौरा मिलेगी ये सारी करेंट किसके दौरा होती है supporting electrolyte की कारण तो यही कारण है जो हमने पहले गाता कि supporting electrolyte जो है उसकी हम amount hundred times ज्यादा लेते हैं इलेक्ट्र एक्टिव स्टिसीज से तीसरे टाइप की जो करेंट है वो है diffusion करेंट जो सबसे important की करेंट है वो क्या है diffusion करेंट है और यह किसके कारण है जो इसके आयन के कैथोड की तरफ diffusion के कारण जो करेंट हो रहा है उसे हम कहते है diffusion करेंट तो होता क्या है diffusion क्यों होता है जैसे हमने कहाता है यहां पर एक electrical double layer बन रही है अब जो एक्ट्रो एक्ट्रेव स्टिसीज के आयन से जैसे जैसे यहां पर इस mercury drop plate में कंजियूम होने लगते हैं इस जो रियक्शन हो रही है मन प्लस प्लस एन अलेक्ट्रों यह मिलकर क्या बना रहे हैं मैटल हजी मैटल मरकरी अमलगम बना रहे है अब जो इन आयन का कंजेप्शन हो रहा है उसके कारण क्या हो रहा है क्यों इनके लिए यहां यहां पर इनकी कंसेप्शन करने लए самом यहां 26 noted वह रियंगे देख्यूंक मंदुगी तो जो रेटे जिसका lifetime 3-5 seconds का था यहां से solution में गिर जाएगी और यहां पर एक नई drop generate हो जाएगी तो again फिर से क्या होगा ions फिर से diffuse होने लएंगे उसी rate पर और फिर से वही current create हो जाएगी तो मतलब यह जो renewable यहां होती है एक साथ कम होती है यह ज्यादा होती है इसलिए अगर में डिया क्यार तो हम कंसेट्रेशन सब्सक्राइब करेंगे नियुक्त हैं सकते हैं अब हम देखते हैं इलकोविक एक्वेशन एक बहुत ही question अगर numerical आता है तो वो इसी equation पर based होता है और ये equation diffusion current और concentration के 20 का relationship दिखाती है equation क्या है? ID is equal to 607 N F D to the power half C M to the power 2 by 3 D to the power 1 by 6 यहाँ पर ID क्या है? ID एक average diffusion current है in micro ampere N, N number of electrons involved in the electrode reaction F F faraday है D diffusion coefficient of the electroactive species in centimeter square per second C is the concentration of the electroactive species in millimoles per liter M is the rate of flow of mercury through the capillary in milligrams per second and T is the time between the successive drops of mercury in second it means the lifetime of the mercury drop so if we know these things then we can calculate the average diffusion current here the two terms M and T depends upon the capillary size and its characteristic while the terms N concentration and diffusion coefficient these depends upon the characteristic of the solute and the solution for a particular set of the experiment these all terms will be constant they will be fixed so by measuring the diffusion current we can calculate the concentration of the analyte solution okay, now the third term important term is half way potential जिसे हम डेनोट करते हैं यह हाफ से यह क्या है applied potential जिस पर कोई भी current जो उसकी limiting value की आधी होती है परला current जो limiting current value है उसकी आधी current पर जो applied potential की value होती है उसे हम क्या कहते हैं? हाफ केटेंशल के जैसें कि एपुरा curve है यह क्या है small limiting current है और यहाँ तक क्या है यह area से लेकर below your little diffusion current है इस diffusion current का half point है मतलब यह point इस point पर जो potential है इस potential को हम क्या कहते है half way potential क्या है और इस half way potential की important बात क्या है यह concentration time से independent होता है concentration पर निर्बन नहीं कर रहा है यह analyte solution की बलकि यह क्या है यह characteristic होता है किसी भी particular electroactive material का इसके द्वारा हम electroactive material को identify कर सकते हैं इसलिए halfway potential का use qualitative analysis में किया जाता है compound के identification के लिए इसलिए उसकी मदद से हम concentration निकाल सकते हैं जबकि यहाँ पर identification किया जा सकता है अब दूसरी बात हम देखते हैं दूसरी topic क्या है advantages of the DME dropping mercury electrode के advantages क्या है पहली बात क्या है dropping mercury electrode एक renewable electrode है क्योंकि हर drop mercury की एक नया electrode बनाती है इसलिए यहाँ पर impurities के surface पर accumulate होने के chance ही नहीं रहती हैं दूसरी बात mercury की surface mercury drop की perfectly smooth round shape surface है जिस पर scratches are irregularity का कोई सवाल ही नहीं है तीसरी बात क्या है जो dropping mercury electrode है वो mechanical stress के लिए बहुत ही कम sensitive होता है another point of the advantages of the dropping mercury electrode is that it gives high over potential यह क्या करता है hydrogen evolution के लिए बहुत ही ज्यादा over potential देता है जबकि stationary electrodes ऐसे की जो metal electrodes होते हैं उनकी अगर हम बात करते हैं तो उनमें क्या होता है अगर हम उन पर alkaline or alkaline earth metals का analysis करते हैं तो वहाँ पर water का reduction भी simultaneously होने लगता है और hydrogen का evolution होने लगता है जिसके कारण हम alkaline इसकी analysis stationary electrodes पर नहीं कर सकते हैं जबकि अगर हम dropping mercury electrode का इसके माल करते हैं तो यहाँ पर hydrogen evolution के लिए high over potential होता है इसलिए water का reduction नहीं होता है इसलिए हम alkaline or alkaline earth metals की analysis easily carry out कर सकते हैं another point क्या है DME पर बहुत ही small amount analyte solution का use किया जा सकता है हम बहुत ही कम amount में अगर हम उस electroactive material को लेते हैं तो उससे भी उसका identification और quantitative analysis की जा सकती है और another important बात क्या है इसमें DME में कि यहाँ पर जब हम stationary electrodes यूज करते हैं तो concentration gradient जो होता है वो समय के साथ साथ दूर हटता जाता है farther and farther इसकी वज़े से क्या होता है जैसे जैसे time बढ़ता है current का rate current के flow का rate कम हो जाता है लेकिन यहाँ पर renewable electrode है तो हर drop नई बनती है हर drop उसके साथ में current का rate हमें वापस उतना ही प्राफ्त होता है तो average जो rate होता है current का हर mercury drop के लिए एक सा रहता है, same रहता है अब दूसरी important term देखते हैं वो है polarographic maxima यह क्या है? one of the limitation of the polarography जिसे हम कहते है polarographic maxima क्या है? जब हम एक polarogram देखते हैं, एक current और potential के बीच में कब देखते हैं वो generally एक sigmoid curve होता है लेकिन कभी-कभी इस curve में एक maxima दिखाई देती है इस maxima को हम क्या कहते है? polarographic maxima कहते हैं it means क्या कहते हैं इसे? current में increase current तेजी से यहाँ पर बढ़ रही है और फिर घड़ रही है अपनी limiting value से उपर जा रही है और फिर नीचे आ रही है इस एक maxima के रूप में इसलिए इसे हम क्या कहते हैं? polarographic maxima या इसे polarographic wave भी कहते हैं और यह बनती क्यों है? यह solution के streaming motions के कारण बन रही है जो solution है वो streaming motion करता है इसके कारण जो depolarizer है या electro active species है उसका transport या diffusion electrode की तरफ बढ़ जाता है जिसके कारण current का amount बढ़ जाता है और यह अपनी limiting value से उपर निकल जाती है इन abnormal form इसे हम क्या कहते है? polarographic maxima polarographic maxima दो तरीके हो सकते हैं एक first type का maxima और दूसरा second type का first type के maxima जो है वो generally dilute solutions में पाया जाता है और इस type के maxima में क्या होता है? यहाँ पर current में abrupt एकदम से abnormal increase होता है और फिर इसके बाद यहाँ पर एक abrupt decrease decrease, sudden fall होता है current में और यह limiting value पर पहुंचती है तो इस type का maxima देखते हैं in the case of dilute solutions और यह किस कारण है? जैसा हमें बताया था streaming motion के कारण है solution के तो दो तरह के maxima मिल सकते हैं एक होता है positive maxima और दूसरा होता है negative maxima और यह दोनों जो positive और negative हैं यह क्या चीज़ शो कर रहे है यह जो है position शो कर रहे है half way potential की position के accordingly इन्हें हम positive या negative कर रहे हैं positive type के maxima में जो motion है solution का streaming motion है वो कहां से यह drop है हमारी mercury की तो इस mercury की drop की next से लेकर इसकी bottom की तरफ इस तरह से downward motion जब हम देखते हैं तो वो positive maxima के case में रिखते हैं और negative maxima के case में from the bulk of solution solution के bulk से drop के bottom की तरफ मतला upward motion जो हो रहा है वहाँ वो motion जब देखते हैं तो negative maxima में drop होती है polarographic maxima की height जो होती है वो surface active substances जैसे की dyes, terpenes या detergents की presence के द्वारा greatly affected होती है और इसको हटाने के prevention क्या है इसके लिए हम क्या कर सकते हैं जिसे की maxima कम मिले इसके लिए gelatin का use किया जाता है अगर हम एक थोड़ा सा amount gelatin का analyte solution में mix कर देते हैं तो इससे polarographic maxima को बहुत अद्टक surprise किया जा सकता है इस पर question भी आ चुका है कि gelatin किसका इस्तिमाल किया जाता है polarographic maxima को surprise करने के लिए तो इसका answer क्या है gelatin second type की maxima होता है जो की concentrated solution of the supporting electrolyte जब supporting electrolyte की concentration solution हम लेते हैं 0.1 and concentration का solution तो second type की maxima प्राप्त हो सकती है और इस maxima की जो height होती है इस maxima की ये depend करती है mercury के flow rate पर तो अगर हम capillary में mercury के flow rate को कम कर देते हैं तो इस तरह के maxima को prevent किया जा सकता है तो ये था हमारा वीडियो polarographic के बारे में और मैंने जितने भी important topic हैं सब को cover करने की कोशिश किये अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो आप अपने exams के लिए मेरे क्याल से पूरा completely polarographic topic ले सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो please comment करना ना भूले Thank you